Hello everyone, आज होए 22 जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करें जा रहे हैं Yes Bank के बारे में Yes Bank के नतीजे आ चुके हैं और जैसे expected थे वैसे आये जरूर है वीडियो में बात्चुरित करेंगे जो इनके quarter one के results आये हैं तो प्लीज अभी इसे subscribe कर लीजे क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियो हैं जो आपको काफी जादा help करेंगे तो अठार रुपय का share है Yes Bank का Friday को हमें यहाँ पर कल कह सकते हो कि 2% की तीजी देखने को मिली थी और अगर आप चनल को regular follow करते हो तो तीन दिन पहले ही मैंने Yes Bank के उपर वीडियो बनाया था जहाँ पर मैंने कहा था कि नतीजे से पहले जो expectation है वो काफी positive है यहाँ पर और हो सकता है हो सकता है कि यहाँ पर आपको अच्छे results देखने को मिले और जिसके चलते आने वाले दोर में चाहिए थोगा सा move देखने को मिल सकता है और जो results है उसके बारे में हम बातचीत भी करेंगे यहाँ पर लेकिन एक महिने में बहतरीन तेजी दिखाई है अच्छली में देखा चाहिए तो जो तीजी आई थी वो एक हफते में ही आई थी अभी लंबे समय सा यह 17-18 की रेंज में यह अठका हुआ है एक साल के अगर हम बात करेंगे तो 22-23% की तेजी अभी भी है एक बड़ी रफतार आई थी 24 रोवे पर शेयर गया बाद में लगातार बड़ा करेक्शन बना था और अगर आप चैनल को रेगिलर फॉलो कर रहे हो मैंने कई बार वीडियो बना कर कहा है कि 15-16 का रेंज मुझे खराब नहीं लगता है याज बैंक में खरीदारी के लिए अट्रेक्टिव लगता है क्योंकि देखो बैंक बरबाद नहीं होने वाला है और दिरे-दिरे इनके जो असेट्स क्वालिटी है वहाँ पर इंप्रूमेंट देखने को मिल रहे है दिरे-दिरे बैंक के अगर आप बरिवनियों देखो तो बढ़ते हुए नजर आ रहे है यहाँ पर जो रिजल्ट्स आए उसके बार में कर सबसे पहले अगर हम बात करने जाए तो इस बार का जो इनका इंकम हुआ है वो वाकई में जादा हुआ है पिछले क्वाटर से कंपेर करोगे तो भी जादा है पिछले साल के क्वाटर से कंपेर करोगे तो भी जादा है इस बार कि इनकी जो इंकम हुए वो 7585 करोड के आसपास के रही है जो इससे पहले की क्वाटर में 7220 करोड के आसपास के हुआ करती थी और पिछले साल इसी quarter में इनकी जो income थी वो 5875 करोड के आसपास के देखने को मिल रही थी तो देखा जाए तो लगातर इनकी income में धिरे-धिरे 30 करोड से भी जादा का देखने को मिल रहा है जो इससे पहले के quarter में 202 करोड था और पिछले साल इसी quarter में 310 करोड के आसपास का profit था तो profit में लगातर तीजी आई है जो कि अच्छा sign है और दूसरी तरफ अगर हम बात करने जाए तो इनका जो assets quality है यहाँ पर improvement आया है और काफी बड़ा improvement है पिछले साल के comparison में आधिके banks की जो assets quality उसमें healthy improvement आया है इनका जो gross non-performing assets है वो 2% रह चुका है जबकि पिछले साल इसी quarter में 13.13% का था यह तो बहुत drastically कहा सकते है की improvement यहाँ पर हम देख रहे हैं क्योंकि पिछले कुछ quarter में अगर आप देखो तो लगाता है इनके revenue बड़े से लेकिन इनके profit में गिरावट देखने को मिल क्योंकि इनको कई सारी बड़ी provisioning करनी पड़ रही थी यहाँ पर आप इनका NPA देखो NET NPA के अगर हम बात करें तो वो भी 1% है जो कि पिछले साल इसी quarter में 4.2% था तो बहुत drastically improve हो रही है चीज़ है यहाँ पर पंपनी के जो MD और CEO है प्रशांत कुमारूं की तरफ से statement आया है कि quarter 1 का जो है financial 2024 का was steady quarter where we have demonstrate significant process in line with strategic objective while the balance sheet अगर आप देखोगे तो continually improve इनकी होती हुई नजर आ रही है यह इनका कहना है उसादों का यह भी कहना है कि with the focus of the bank now firmly aligned towards improving and profitability of the franchise over the coming quarters we will continue to work on levers that further accelerate this momentum तो आने वाले दौर में इनका कहना है कि और अच्छे improvements होने वाले है दिरे दिरे हम चीज़ों को accelerate करते हुए नजर आ सकते हो और यह वाकई में अच्छी बात है और देखो अगर इस तरीके से अंदाजा लगा सकते हो कि इनका जो profit था ना वो लगा तर decline हो था पहले देखो 371 क्रोड का profit था गटके 314 क्रोड रहा गटके 160 क्रोड रहा गटके 55 क्रोड रहा यह जो यह जो दो क्वार्टर है इसमें इनको कई सारी प्रोविजन करनी पड़ी जबकि इनके रिवन्यू में लगाता तीज या रही थी रिवन्यू जो तो और बहतर numbers देखने को यहाँ पर मिल रहा है जो कि अच्छी बात है कि revenue में भी तेजी है profit में भी तेजी है और NPA जो है इनकी जो काफी सस्ता है लेकिन अगर हम valuation के इसाफ से देखें यह तो महंगा है सतर का इसका पी है जो कि काफी महंगा है यह और तो और अगर हम बात करेंगे dividend की तो हाला कि अभी भी वह पे नहीं कर रहा है लेकिन मुझे लगता है कि शायद आने वाले कुछ quarter बाद यह payout करना शुरू कर सकता है जब लगाता है इनके profits में इंप्रोमेंट देखने को मिले और जब तक और नहीं देखने को मिलेगा मुझे यह pay नहीं करेगा और यह बहुत सब्सक्राइब करेंगे जहां तक बात करी जाए इनके revenue आप देखेंगे की तीजी से बढ़ते नजर आए COVID के टाइम पर घटे जरूर थे बैंक दिवालिया भी होने वाला था लेकिन बचा लिया गया इसको और अभी दीरे दीरे इनके improvements देखने को अभी तो यहां पर मिल रहे हैं आप देखें लगातार दो साल इतने खराब थे 16,000 क्रोड का loss देखा था इन्होंने फिर 3500 क्रोड का loss था बाद में धिरे धिरे improvement लोटी है मैं उमीद करूँगा कि यह चीज़े continue रहे इनके लिए और यहां से बहार आ जाए और जहां तक बात करें shareholding की तो देखो latest shareholding pattern आ चुका है जैसे प्रमोटर के पास कुछ भी नहीं है जो थी राना कपुरन फैमिली वो यहां से exit क आई है Files लगातर खरीदारी कर रहे है 23.11 से बढ़कर 23.79 पर आ चुके है Files इवन एक टाइम पर Files की holding साड़े 11% की थी अभी double हो चुकी है एक ही साल के अंदर तो एक ही साल के अंदर Files ने बहुत बड़ी quantity यहां पर खरीदी है DL की बात करेंगे तो DL almost जहां थे वहीं पर है लेकिन mutual funds ने थोड़ी बहुत खरीदारी यहां पर ज़रू करी है 0.12% से बढ़कर 0.16 पर आये हैं insurance वाले मलब जहां थे वहीं पर है 4.62 से बढ़कर 4.62 मलब वहीं पर है 4.62 ही है others में अगर आप देख रहे हो ना other DIs यह वह यह SBI के साथ और भी है जो है banks उनका है य 33.05% की holding है ठीक है गटके 32.95 पर आई है तो एक चीज़ यहां पर अगर मैं देख रहा हूँ तो जो बड़े-बड़े banks ने खराब दौर में Yes Bank के share में खरीदारी करी थी मुझे लगता है कि ज़्यादा बहुत quantity बेची नहीं है भले ही इनका 3 साल का lock-in PD खतम हो चुकर लेक कि अभी भी देखने को नहीं मिल रहा है तो मुझे लगता है कि जो SBA ने इसको बचाया था जो SBA ने पैसा लगाया था जो पैसा ICICI कहलो कोटक कहलो IDFC first bank कहलो कई सारे banks ने यहां पर मिल कर आये थे दस-दस रुपे भाव पर एक्विटी खरीजी थी और तीन साल का lock-in PD लगा था उन्हें किसी ने भी बेचा नहीं यह lock-in PD खतम होने के बाद मुझे लगता है कि इंतिजार वो लोग करी रहे थे कि वह यह कब इनके नतीजह आएंगे और अच्छे रिजल्ट्स आने के बाद हम थोड़ा बहुत सोचेंगे यहां पर मुझे वही लग रहा है कि नतीजह का वेट हो रहा था और एक्सपेक्टेट था कि रिजल्ट्स अच्छे आएंगे तो देखो यहां पर पता है क्या होगा नतीजह आए हैं बहतर आए शायद एक दो दिन कर रहे हैं ठीक है कि रिजल्ट्स आजाए अच्छे हैंगे शेर में तीजह है कि थोड़ी हम थोड़ा बद माल यहां पर बेचेंगे तो मुझे लगता है कि सब कुछ तो नहीं बेचेंगे लेकिन थोड़ा थोड़ा जो है वो बेचने के शुरुआ शायद वो कर सकते हैं लेकिन फिर्वी में कहुंगा कि देखो यस बेंक बरबाद होने वाला बैंक नहीं है बच चुका है रिवाइव हो चुका है अच्छा कासा पैसा है इनके पास और अभी देरे देरे प्रॉफिट भी कर रहा है इनके असेट्स क्वालिटी में इंप्रोमेट भी देखने को म लेकर तब खरीदारी के यहां पर मौके बनते नजर आ सकते हैं और मैं मान के चला हूँ कि थोड़ा बहुत और रफ्तार पकड़ने के बाद थोड़ी बहुत प्रॉफिट टेकिंग बीच बीच में देखने को मिलती रहेगी और वहां पर मौके बन सकते हैं तो यह कहूंग कूपन कोड HSA20 का इस्तिमाल करोगे तो आपको 20% का डिसकाउंट भी यहां पर मिल जाएगा कई सारे बहतरीन फीचर से यहां पर जहां पर आप एक क्लिक में करें चाहिए पहले बारें तो प्री सब्सक्राइब करें और यह बैंक के बारें क्या सोचते हैं वह भी आप मुझे कमेंट में लेक्ष कर बता सकते हैं थैंक यू